पंजाब हर्याना हाई कोट का एक बड़ा आदेश आपको बता देते हैं शंभू बॉर्डर को खोलने का आदेश पंजाब हर्याना हाई कोट में दिया है और समय दिया है एक हफ़ते का एक हफते में शंबू बाडर को खोलने के आदेश कोट की तरफ से दिये गए हैं। दरसल किसान आंदोलन की वज़ह से ये शंबू बाडर बन था। बाडर से बेरिकेट्स हटाए जाये जो लगाए गए हैं। ये पंजाब हरियाना हाई कोट की तरफ से साफ तर पर कह दिया बढ़ी खबर आपको बता रहे हैं पंजाब हर्याना हाई-कोड का बड़ा आदेश शंबू बॉटर को खोलने का आदेश दिया गया है खोड़ो और एक हफके में शंबू बॉटर को खोलने का अल्टीमेटम भी दिया गया है किसान आंदोलन की वज़र से शिंभू बॉर्डर बंद कर दिया गया था वहाँ पर बेरिगेटिंग कर दी गई थी तस्वीरे आप देख सकते किस तरह से फोर्चस की तैनाती भी थी ताकि किसान दिल्ली की तरफ ना जा सके उनको हर्याना में ही रोग दिया गया था और इस वज़े से देखिए अब पंजाब हर्याना हाई कोट की तरफ से ये बड़ा आदेश दिया गया है शंभू बॉर्डर को एक हफ़ते में खोलने का अल्टिमेटम दिया गया है और इसकबर पर जाद जानकारी के साथ चंडिगर से हमारे सयोगी विज़े राना हमारे साथ लाइफ कनेक्ट हो गए है सीधे विज़े का रुक कर लेते हैं विज़े काफी वक्स से शंभू बॉटर बन था थोड़ी परिशानिया भी लोगों को काफी फेस करनी पड़ रही थी अब एक हफ़ते का अल्टिमेटम दिया गया है खोलने के लिए पुरी जानकारी बताईए ज़रा बिल्कुल हम हर्याना और पंजाब हाई कोर्ट मुझूद है और थोड़ी देर पहले ही आदेश दिया गया हाई कोट की और से जिसमें कहा गया है कि शंभू बोडर को जो जब किसान अंदुलन शुरू हुआ था इस साल तब बंद कर दिया गया था और उसे एक हफते के अंदर खोला जाए हर्याना और पंजाब दोनों सरकारों को यह देश दिया घया है तो वहां से तते के अंदर और रखोल्ड का का और लगाई गई है को बढऄफ से घंठ होटा यह रोग ना वहाँ को पूरी तरह से जो शम्भू बोडर है वो बंद किया गया है वहां से आवजा है बिल्कुल बंद है किसान अंदुलन कारी जो भी वहां पर बैठे हुए है तो हाई कोड का साफ यह निर्देश है ना सिर्फ सरकारों के लिए के लिए भी है कि शंभू बोडर की किसी भी तरह की जो अवरोध है वो नहीं होना चाहिए अगर किसान दिल्ली जाना चाहते हैं वो अलक मसलह है वह दिल्ली जा सकते हैं लेकिन जो अदेश व की क्लियर किया जाए और सरकार वहां से बेरिगेंट इटाए हमारे साथ एडिशनल एजी है उन्हें बात करते हैं सर जो यह आदेश आया है इस आदेश कैसे देखते हैं सर अदेश यह है कि जो नेशनल हाईवे 44 क्लोजड है फेबररी से उसको खोलने के निर्देश दिये गए हैं विदिन सेवन डेस और दोनों ही स्टेट्स को यह निर्देश दिये गए हैं कि आप लॉइंड और को मेंटेन रखोगे और किसानों को भी और में यह कहा गया कि कर सकते हैं फिर आगे पुलिस को रोग नहीं पाएगी सर वो डिपेंड करता है कि अग इफ देर इस अनी प्रिवेंटेव और बाइन अफ दिस्टिक मेंजिस्टेट तो देव टोबाइट वाइट वाइट लिए पूलिस के लिए चुनोती रही कानुन उस्ता को बनाया सर उसके लिए सी एफसल रिपोर्ट में आया है कि शॉट गन से फायर हुआ है तो बाकी मैटर ओफ इन्वेस्टिकेशन है सर जैसे जैसे इन्वेस्टिकेशन आगे बढ़ेगी सचाई सामने आई उनके लिए भी कोई आदेश सरकार के उसे दिया लिए कोई वो सर मैंने करें बताया कि सरकार को अदेश दिया गया है कि बेरिगेटिक मांसे हटाई जाए और हाला कि दो ने कहा कि इससे जो करून रबस्ता है वो कोई प्रभावित नहीं होगी पुलिस के हाथ में सारी करून रबस्ता रहेगी जी लेकिन विजए ये आदेश सिर्फ सरकार के बिल्कुल वह कुछ करेंगे और जैसर कि हमारे अडिशनल एजी जो हैं हरियाना के उन्होंने बताया दिपक सब्यवाल ने कि डिश्टिक जो मजिस्ट्रेट होंगे उनके अपर निर्बर करेंगा कि वह उस कंडिशन को किस तरह से वह संभालते हैं वहां पर कोई प्रदाशन करना तो इसलिए एक जगा वह निर्दारी कर सकते हैं जहां पर किसान अपना प्रदाशन वह आगए बढ़ा सकते हैं दिल्ली चाहें जो डिल्ली के वांगे वह समय देखेंगे तो ऐसे में अब किसानों की रणीती किस तरह से आगे की रहेगी और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टन तो ये है कि सरकार की तरफ से क्या वहाँ पर उस जो शंभू बॉर्डर है वहाँ पर बेरिगेटिंग की गई है उसको हटाने की या उसको खाली करने की कोई कारवाई कब तक शुरू की जा सकती है तो कहीं न कहीं है और कोई लाएंड ओडर की साथ दिन के अंदर अंदर जो शंभू बॉर्डर के बैरिकेटिंग है उसको हटा दिया जाए इसके साथ हर्याना सरकार और पंजाब सरकार दोनों को निर्देश दिये हैं कि लाएंड ओडर को मेंटे इन रखा जाए और इसके इलावा हमारे एक सीनियर ऑफिसर मिस्टर सतीश बालन जी है जो कमिशनर ऑफ पुलिस जजर है उनको नॉमिनेट कर दिया गया है शुब करन के केस में आगे इन्वेस्टिगेशन करने की किसी की इन्वेस्टिगेशन बागे क्यों कि अभी सर अभ सबխड किसान बैथे रहते हैं वह पंजाब की तरफ बैठे हैं वो पंजाब गॉवर्मनेट आपको बता पाएगी क्योंकि वो बैठे जो हैं वो अध्मिटेड फैक्त है पंजाब की तरफ हाहरै और अगर लाइड ऑर्ड्र खिराब होते तो दोनों ही स्टेट्स को निर् प्रवाइब देवेच जड़ा शुब करन दे केस देविच एफ आई यार होई सी पटे आले जीरो एफ आई यार जिन्नू हर्याना गौवर्मेंट नूपे इजदता गया सी क्योंकि कमेटी ने रिपोर्ट देती कि ये जड़ा वाक्या हर्याना दे दाता सिंग वाला पिंड ओफिसर्स दे नाम देते जान जिना विचो कोट एक अफसर नूँ साइटी इन्वेस्टिगेशन करन लई चुनेगी फुन आज जैसी तिन नाम देते सी जिदे विचो मिस्टर सतीश बालन जो आई जी कमिशनर और पुलिस चजजर है गया उनना नूपिनेट कर देता है श उसके लिए भी निर्देश दिये गए हैं सरकारों को अगर कभी अगर स्थी बिगड़ती है तो उस परिसिती में सरकार किस तरह से कदम उठाती है अलाकि वह देखने वाली बात होगी वह उस समय यह निर्धारित किया जाएगा सरकार कि उस समय क्या करना है लेकिन फिलाल ऐक हफते के अंदर ये अदेश देगे ग है एक हफते के अंदर ज चमभी बौड रहे हैं किस तरह सवागत किया गया है या उनकी कोई प्रतिक्रिया आई है कि अभी तक बिल्कुल अभी तक प्रतिक्रिया हलागे किसान संग्धनों की ओर से नहीं आई हैं लेकिन जो याचिका करता हैं जिन्होंने याचिका लगाई थी उनसे में बात कर लेते हैं कि किस तरीके से याचिका लगाई गई क्या याचिका में कहा गया हमारे सथ वो लोयर भी फिलाल म जाना चाहते हैं और वो पुलिस उन्हें वहाँ जाने से रोक रही है तो यहां पर याचिया करतों जो वकील है वह भी यहां पर इसे में मुझूद है उनसे में बात करेंगे लेकिन जाहिर तो पर किसान संग्ड़नी इस बात का स्वागत जुरू करेंगे कि बैरिगेटिंग पर्मर है दास्पंदरा के जमीन की खेती करते हैं हम भी परशान है लेकिन जो बाडर रुका है खुलना चाहिए जो किसान है पीसे मुझ सकते है जा आगे जा सकते हैं जो रस्ते में है वह बंद है खुलना जाए तो वहां पर उड़ जाएंगे किसान आगे दिली चले अब आप जड़ा परशा पने जड़ी चल रही आम जनता होना प्रशान कर यह ताउट जाके जड़ा सी बैठांगे बड़े राम जड़े सदे टंग ना बैठांगे असी कसान दे बेटे यां आसी बहुत ट्राम दे बादर रहां ते रुली आने ते साधी कोई सरकार सुनी जाएं दिल्नी जाएंगे अас सरकार को जाते हैं ऊते हैंते सांती गल्वाज़ करांगे ड़े जांगे लगाएगन हैं इस मामले में उनسे बात कर लेते हैं असरए राइचिका में क्या कुछ का गया था आर्लागे रातर जा बारें बाद बास जाते हैं पाचिका मैंने किसानों के हख में की थी कि इनका प्रोटेस्ट बिल्कुली वाजिब है यह MSP की डिमांड कर रहे हैं और स्टेट ओफ रियाना ने जो यह बैरिगेटिंग की है विद्धा है विद्धा हेविंग द प्रोविजन ओफ इलेक्ट्रिफिकेशन यह टोटली बैड इसके उपर वेरियस इंटेरी मोडर पास हुए जैसे कि आपने कवर भी किये थे बट अठाइस मही को हमने इसके उपर बहस करी कि जो यह शंबू बोडर है यह अब तक बंद पड़ा है पिछले छे महिने से इसके उपर स्टेट ओफ रियाना का जवाब आया कि नहीं कि यह पार्शिली खुला है बट हमने इस बात को अब्जेक्ट किया तो जजज साब ने एक स्टेटस सी किया बाइवे ओफ एफट जो कि एफट आज कोर्ट में फाइल हुआ उस एफट एफट में यह प्लीड करा गया कि डू टू पब्लीक ओडर वी हैव क्लोज दिस आईवे ब एक ओडर पास कर दिया स्टेट ओफ वर्याणा को फटकार लगाते हुए कि एक हफते के अंदर अंदर शंबू बॉर्डर से सारे बेरिगेटिंग हटाई जाएगा किसान आगे दिल्ली जाहिर तोर पर वो दिल्ली की तरफ बढ़ेंगे तो कानून बबस्ता खराब हो सकते इसे तरा को दलील हाका सट्बकार करकर दी गई थी और इसके क्या उपाय है बाद में यह जो प्रोटेस्ट कर रहे है वह किसान है ना कि कोई क्रिमिनल ना कि कोई टैररिस्ट यह इस वह अपने ट्रेक्टर लेके जारे हैं ट्रेक्टर कोई वैपन निह है और यह ना वह तोड़ सकते हो अगर वह मैं तो यह बोलता है कि वह एक किसान है यह स्टेट वरियाना का गल्थ नेरेटिव क्रियेट करने जारी है कि यह लो एंड ओडर बिगाड देंगे यह मिंटेन करना लो एंड ओडर स्टेट की ड्यूटी लेकिन अगर आगे बढ़ते हैं किसान उस सम सरकार के लिए या उसमें सरकार उस समय को देखते हुए कदम उठाएगी वी दपीपल ओफ इंडिया है वी दपीपल ओफ इंडिया है इंटो सोवरें सोचलिस्ट डेमोक्राटिक रिपब्लिक and ensure to all our citizens justice, liberty, equality, fraternity justice includes social, political तो अब ये प्रियंबल मैंने आपके आगे बढ़ा है और right to move, article 19 का एक right है right to move within the territory of India article 1 of Indian constitution says India that is भारत is union of states so even if we assume that these are the farmer of the Punjab they are exercising their fundamental right they have all the right to move within the within any territory of India without any unreasonable restriction मैं किसान नेता हूँ, मैं एक ओफिसर ओफ कोर्ट हूँ नहीं, मैं बिलोंग करता हूँ एक किसान की वैमिली, मेरे फोर फादर किसान होते थे बट मेरे को किसानों के बारे मेरे को नहीं पता है मैंने तो उनके, जो उनके कनूनी हक थे उसके लिए मैंने ये दायर गिरती और आज मैंने लेके दे दिया हूँ टो ये याचिकाकरत्ता वकील से जिनकी और fracture लगाή थी एक किसानों के और से इन्होंने मैं उनके लगाई थी हाई कोर्त में उसी याचिका पर आज फैसला आया और उन्होंने ये कहा है कि अपनी याचिका में कहा गया कि भारत का नागरी के है भारत में कहीं भी वो जा सकता है उसे कहीं भी जाने का अधिकार है और जो लो एंडर की जो बात है वो सरकार पर निर्भर करता है कि सरकार उसे कैसे मेंटेन करती है अलाके किसानों का कोई ऐसा इरादा नहीं है कि वो कारून वस्ता खराब करें और शंब बोर्डर जो पिछले करीब 6 मेनी से बंद पड़ा है उसको खोलने के जो आदेश है अब हाई कोट के दिये गए हैं हलाके किसान संग्धन जो है वो इस फैसलों कैसे ले ये आदेश कोट ने ये दिया है कि जो प्रदेश सरकार है फिर चाहिए वो पंजाब सरकार हो या हरियाना सरकार हो इनको शंबू बॉर्डर पर जो बैरिगेटिंग सरकार ने की है किसानों को रोकने के लिए उस बैरिगेटिंग को हटाना होगा उस नैशनल हाईवे को क्ल करना होगा या चिका करता कि जो बकील थे उनके तरफ से भी तमाम जानकारिया अभी आपको हमने बताई कि किस तरह से कोट ने आदेश तिया है कि प्रदेश सरकारों को बेरिगेटिंग को हटाना होगा ऐसे में अगर किसान आगे बढ़ते हैं तो कानून व्यवस्था यानि क लॉयन ओर्डर को मेंटेन करने की जिम्मेदारी भी सरकार की ही होगी